Hello friends, welcome to teachers empire. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कुछ मोस्ट एक्सपेक्टेड MCQ को, जो कि इंपॉर्टेंट होंगे आने वाले LT और LECTURER के exam के लिए। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने, the ancient mariner La Belle Damsel's Mercy are known example of. Option A heroic quatrain, ballad stanza, rhyme royal या चौसरियन स्टेंजा। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी बैलेड स्टेंजा इसका सही आंसर है। बात मैं करता हूँ the rime of the ancient mariner की, तो ये किसने लिखी थी? एस टी कॉलरिज ने। एस टी कॉलरिज की अगर मैं बात करूँ तो ये कौन सी इससे बिलोंग करते हैं? रोमांटिक एज से। और एस टी कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ के कौन से वर्क से, एस टी कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ के कौन सी वर्क से रोमांटिक एज की शुरुआत मानी जाती है, उस वर्क को आप मुझे बताएंगे। इसके साथ साथ कमेंट सेक्शन में आप ये भी लिखिए कि उसमें वर्ड्सवर्थ के कितने वर्क इंक्लूड थे और एस टी कॉलरिज के कितने वर्क उस वर्क में इंक्लूड थे। आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। अगर मैं बात करता हूँ ला बेले डेमसेल्स मर्सी की, तो ला बेले डेमसेल्स मर्सी ये किसने लिखी थी? जॉन कीट्स ने लिखी थी। और जॉन कीट्स भी कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? आपका रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं। अब आप मुझे इस कमेंट में बताइए कि सेंसुअस पोएट के नाम से हम किसको जानते हैं, और दूसरी बात, जिसको भी हम जानते हैं सेंसुअस पोएट के नाम से, उसको सेंसुअस पोएट बोला किसने था। अब अगर मैं बात करता हूँ किसकी ऑप्शंस की, तो बैलेड स्टेंजा तो आपको पता हो गया कि ये दोनों किसके एग्जाम्पल हैं, आपके बैलेड स्टेंजा के एग्जाम्पल हैं। हेरोइक क्वाट्रेन की अगर मैं बात करूँ तो हेरोइक क्वाट्रेन जिसको हम लोग नॉर्मल भाषा में क्वाट्रेन बोलते हैं, वही है आपका हेरोइक क्वाट्रेन। क्वाट्रेन का मतलब हिंदी में होता है चौपाई। अगर मैं बात करता हूँ हेरोइक क्वाट्रेन की, तो जो इसकी राइम स्कीम होती है वो क्या होती है? वो होती है इसकी A B A B, A B A B, ये हेरोइक क्वाट्रेन की क्या है, राइम स्कीम है। अगर मैं इसके एग्जाम्पल दूँ तो जैसे आपका थॉमस ग्रे का elegy written in a country churchyard, वो क्या है, हेरोइक क्वाट्रेन है एक। थॉमस ग्रे का elegy written in a country churchyard. अब अगर बात आई है एलिजी की, तो एलिजी आपको पता ही है ये दुख और संताप में लिखे जाते हैं, यानी हम क्या बोलेंगे एलिजी, ये किसकी डेथ में लिखे जाने वाले सॉन्ग्स हैं। किसकी बात हो रही है? एलिजी की बात हो रही है। अगर मैं बात करता हूँ एलिजी की, तो अब आप मुझे बताइए कि कैट की एलिजी, कैट पर एलिजी किसने लिखी, और दूसरी बात डॉग पर एलिजी किसने लिखी। आ, इसके आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तब तक आप मुझे सर्च करके कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि कैट पर एलिजी किस राइटर ने लिखी थी और डॉग पर एलिजी किस राइटर ने लिखी थी। बात अगर मैं करूं किसकी, राइमा रॉयल की, तो राइम रॉयल और चौसेरियन स्टेंजा ये दोनों चीज़ एक ही हैं, दोनों सेवन लाइन के ही होते हैं। अब आप मुझे बताइए चौसेरियन स्टेंजा को राइमा रॉयल कहा क्यों गया था। शेक्सपियर का जो एक वर्क है जिसका नाम क्या है आपका the rape of Lucrece, the rape of Lucrece, वो आपका राइमा रॉयल में ही लिखा गया है। इसके साथ साथ अ लव कंप्लेन करके भी एक वर्क है, वो भी किसमें लिखा गया है, राइमा रॉयल में लिखा गया है। ध्यान रखिएगा शेक्सपियर ने भी इसका यूज़ किया था। किसका, राइमा रॉयल की बात हो रही है। कितने लाइन का स्टेंजा होता है, सेवन लाइन का स्टेंजा होता है और इएम्बिक पेंटामीटर में ही होता है। अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट, यानी चौसेरियन स्टेंजा, ये दोनों मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें। A B A B rhyme scheme is known as. A B A B जो राइम स्कीम होती है उसको हम किस नाम से जानते हैं? क्या हम इसको क्रॉस राइम बोलते हैं, एनवेलप राइम बोलते हैं, मोनो राइम बोलते हैं, हम इसको इयाम बोलते हैं?
इसका जो सही आंसर होगा वो होगा क्रॉस राइम, यानी option number A. Cross rhyme हम बोलते हैं जब हमें राइम का इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखता है, किस तरीके का, ए बी ए बी, तो हम इसको बोलते हैं क्रॉस राइम, क्योंकि ये ए बी फिर ए बी, यानी इन दोनों के ने क्या किया, अपने को क्रॉस किया, इसलिए हम इसको क्रॉस राइम बोलते हैं। बात अगर मैं करूँ इसकी एनवलप राइम की, जो ए बी बी ए जो इस तरीके के राइम होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एनवलप राइम। आप इसको देख रहे हैं, एनवलप का मतलब एक दूसरे के ऊपर चढ़ना, या हम कहते हैं कि एक के बाद एक चीज़ जब आती है हम उसको एनवलप बोलते हैं। तो ए बी बी ए वाला स्ट्रक्चर हमको जहाँ पे दिखाई देगा वहाँ पे हम कहेंगे कि यहाँ पे एनवलप राइम है। बात मैं अगर करूँ किसकी, मोनो राइम की, मोनो राइम में क्या होगा, हमको एक जैसा स्ट्रक्चर, मोनो मतलब होता है वन, ए ए ए ए, इस तरीके का स्ट्रक्चर जहाँ पे दिखेगा उसको हम लोग बोलते हैं मोनो राइम। और इयाम का मतलब आपको पता ही है, इयाम का मतलब होता है the pair of syllable, the pair of syllable. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अनस्ट्रेस फॉलोड बाय स्ट्रेस, उसको हम क्या बोल देंगे, इयाम। यूएस को हम क्या बोल देंगे, इयाम। अब आप मुझे बताइए कि इयाम का जो अपोजिट होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं। अब अगर मैं बात करता हूँ किसकी, नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, Shelley ode to the west wind written in which stanza. Shelley का जो आपका ode to the west wind था वो कौन से स्टेंजा में लिखा गया था, ये क्वेश्चन है। टर्सेट, टर्जा राइमा, हेरोइक कपलेट या स्प्रंग रिदम। इसका जो सही आंसर है वो है आपका टर्जा राइमा। अब आपने ये दोनों टर्म सुने होंगे, terza rima of tercet. Sprung rhythm की अगर मैं बात करूं तो ये टर्म किसने दिया था भाई, जी एम हॉपकिंस ने टर्म दिया था। और सबसे बड़ी बात, ये जो स्प्रंग रिदम है ये हमेशा जब भी स्टार्ट होगा ये एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रेस मीटर से ही स्टार्ट होगा, इसकी शुरुआत स्ट्रेस सेलेबल से ही होगी। किसकी बात हो रही है, स्प्रंग रिदम की बात हो रही है। अगर मैं बात करूं किसकी, हेरोइक कपलेट का मैंने आपको बता ही दिया कि ये दो लाइन का स्टेंजा होता है। हेरोइक कपलेट को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक होता है आपका कौन सा, क्लोज्ड हेरोइक कपलेट और run on heroic couplet, run on heroic couplet. Terza rima में ये इसका सही आंसर है, कौन सा, ऑप्शन नंबर बी। शैली की जो ode to the west wind है ये टर्जा राइमा में लिखी गई है। और कौन सी दूसरी पोएम है जो कि टर्जा राइमा में लिखी गई है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अब मैं बात करता हूँ टर्सेट की, आपको पता ही चल गया जहाँ पे हमारे क्या होगी, राइम स्कीम एक जैसी होगी और तीन लाइन का वो स्टेंजा होगा, तो वहाँ पे हम कहेंगे ये टर्सेट की फॉर्म में है। लेकिन जहाँ पे वेरिएशन होगा वहाँ पे क्या होगा आपका, टर्जा राइमा में होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, blank verse was introduced by. Option है आपके पास Thomas Wyatt, Henry Howard, Jane Howard और फ्रांसिस बेकन। तो जिसका सही आंसर है ब्लैंक वर्स किसने इंट्रोड्यूस किया था, इसका सही आंसर है हेनरी होवर्ड। किसने किया था, हेनरी होवर्ड ने। ब्लैंक वर्स का मतलब आप लोग जानते ही होंगे, वो क्या होता है आपका इएम्बिक पेंटामीटर में जो पोएम लिखी रहती है हम लोग उसको ब्लैंक वर्स बोलते हैं। यानी इसमें वर्स क्या होगी, पूरी ब्लैंक होगी, इसमें आपकी राइम नहीं होती है, केवल रिदम होती है, तो हम उसे बोलते हैं ब्लैंक वर्स। अगर मैं बात करूँ हेनरी होवर्ड की, तो ये हेनरी जो होवर्ड हैं ये कौन सी एज से बिलोंग करते हैं, एलिजाबेथन एज से बिलोंग करते हैं। एलिजाबेथन एज का मतलब 1558 से लेकर 1603। अगर मैं बात करूँ ये कौन सी सेंचुरी से बिलोंग करते हैं, तो ये कौन सी सेंचुरी होगी आपकी, सिक्सटीन सेंचुरी से ही बिलोंग करेंगे। अगर बात करी जाए सिक्सटीन सेंचुरी की, तो ये तो आपको पता चल गया कि जो आपके ब्लैंक वर्स इंट्रोड्यूस हुआ था ये आपका सिक्सटीन सेंचुरी में ही इंट्रोड्यूस हुआ था। इसके अलावा सिक्सटीन सेंचुरी में एक आपका पोइट्री का एक टर्म भी यूज़ किया गया था जिसको हम लोग जानते हैं ड्रीम एलिगरी के नाम से। ड्रीम एलिगरी जो एक ही पोएट्री की फॉर्म है, ये कौन सी एज में इंट्रोड्यूस हुई थी? सिक्सटीन सेंचुरी में। इसी के साथ साथ जो एपिग्राम, आपका एपिग्राम भी इंट्रोड्यूस किए गए थे सिक्सटीन सेंचुरी में। एपिग्राम आप जानते होंगे जिनको हम लोग शॉर्ट में क्या बोलते हैं, शॉर्ट विटी सेइंग। जो एपिग्राम है वो कौन सी सेंचुरी में इंट्रोड्यूस किए गए थे? सिक्सटीन सेंचुरी में इंट्रोड्यूस किए गए थे। और जो एपिग्राम का जो इन्वेंटर माना जाता है वो हम मानते हैं आपका जॉन हेवुड को। जॉन हेवुड को एपिग्राम का इन्वेंटर माना जाता है। किसकी बात हो रही है? जॉन हेवुड की बात हो रही है, जो कि कौन सी से बिलोंग करते हैं? सिक्सटीन सेंचुरी से बिलोंग करते हैं। इसके साथ साथ सिक्सटीन सेंचुरी में और क्या आया था? सिक्सटीन सेंचुरी में इंटरल्यूड आया था। क्या आया था? इंटरल्यूड आया था, वो भी सिक्सटीन सेंचुरी में ही आया था। इसी के साथ साथ पेट्रार्चन सोनेट भी सिक्सटीन सेंचुरी में इंट्रोड्यूस हुई थी। पेट्रार्चन सोनेट से कौन से राइटर जुड़े हैं? थॉमस वेयार्ड, जो कि आपका इंट्रोड्यूसर ऑफ पेट्रार्चन सोनेट माने जाते हैं इंग्लैंड में। किसकी बात हो रही है? थॉमस वेयार्ड की बात हो रही है। इन्होंने पेट्रार्चन सोनेट को इंट्रोड्यूस किया था, कहाँ? इंग्लैंड में। जॉन हेवुड के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। जॉन हेवुड को क्या कहा जाता है? इन्वेंटर ऑफ, किसकी बात हो रही है? एपिग्राम। एपिग्राम का सबसे ज़्यादा यूज और सबसे पहला यूज किसने किया था? जॉन हेवुड ने किया था। अगर मैं बात करता हूँ किसकी? फ्रांसिस बेकन की, तो फ्रांसिस बेकन आपको पता है दो ऐसे ऑफ स्टडीज़ ऑफ और, और ऑफ एडवर्सिटी के लिए जाने जाते हैं फ्रांसिस बेकन। फ्रांसिस बेकन भी कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? एलिजाबेथन एज से ही बिलोंग करते हैं। अगर बात की जाए फ्रांसिस बेकन की तो इनका एक इनकम्प्लीट वर्क है जिसका नाम क्या है? The New Atlantis. The New Atlantis Francis Bacon का इनकम्प्लीट वर्क है। इसी के साथ साथ इनको हम लोग फादर ऑफ एम्पिरिसिज्म भी बोलते हैं। और इसके साथ साथ इन पे एक चार्ज लगाया था, इन पे पंद्रह पाउंड का चार्ज लगा था शायद से। तो आप मुझे बताइए वो चार्ज फ्रांसिस बेकन पे लगाया किसने था? फ्रांसिस बेकन आपको पता है हम लोग इनको फादर ऑफ डैश बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे फ्रांसिस बेकन के बारे में। फ्रांसिस बेकन के आप मुझे डीओबी भी बताएंगे कि उनकी डेट ऑफ बर्थ क्या है और उनका लाइफ स्पैन क्या है। फ्रांसिस बेकन जो कि एफोरिस्टिक स्टाइल में लिखा करते थे। एफोरिस्टिक का मतलब क्या होता है? इसमें छोटे-छोटे मुहावरों के थ्रू या छोटी-छोटी लोकोक्तियों के थ्रू अपनी बात को रखते थे। एफोरिस्टिक का स्टाइल का मतलब हुआ कि छोटा सा सेंटेंस आपको छोटा सा दिखेगा, फ्रेज आपको छोटा सा दिखेगा, लेकिन उसका मीनिंग बहुत बड़ा होगा। उसे हम लोग बोलते हैं एफोरिस्टिक स्टाइल। मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who wrote the book Village Swaraj. Village Swaraj नाम की बुक किसने लिखी थी? ऑप्शन है आपके पास चेतन भगत, महात्मा गांधी, कमला दास और अरुंधति रॉय। इसका जो सही आंसर है वो है आपका महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज नाम की भी किताब लिखी थी और महात्मा गांधी ने ही एक और बुक लिखी थी जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? इंडिया ऑफ माय ड्रीम के नाम से जानते हैं। किसकी बात हो रही है? महात्मा गांधी की बात हो रही है। इंडिया ऑफ माय ड्रीम भी इन्हीं की बुक थी और विलेज स्वराज भी इन्हीं की बुक थी और हिंद स्वराज भी गांधी की बुक थी। अब आप मुझे बताएंगे कि गांधी की डेट ऑफ बर्थ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि गांधी कब पैदा हुए थे और कब गांधी जी की मृत्यु हुई थी। बात करता हूँ नेक्स्ट ऑप्शन यानी चेतन भगत के बारे में, तो ये अभी मॉडर्न राइटर है, आपने काफ़ी इनका नाम सुना होगा। इनके बहुत सारे फेमस वर्क हैं जैसे a girl in the room, a girl in the room 105 ये इनका वर्क है। इसी के साथ साथ हाफ गर्लफ्रेंड करके भी इनका वर्क है। किसकी बात हो रही है? चेतन भगत की बात हो रही है।
हाफ गर्लफ्रेंड भी इनका वर्क है। और three mistakes of my life, three mistakes of my life भी ये किसका वर्क है? चेतन भगत का ही वर्क है, जिसपे एक बहुत ही फेमस फिल्म बनी है जिसका नाम क्या है? थ्री इडियट। इसके साथ साथ रिवॉल्यूशन 2020, रिवॉल्यूशन 2020 करके भी इनका एक वर्क है। टू स्टेट्स करके भी इनका एक वर्क है। इसके साथ साथ इंडिया पॉजिटिव करके भी इनका एक वर्ड है। और एक और इनका वर्क है जो कि काफ़ी कंट्रोवर्सी में भी रहा था, शायद वन इंडियन गर्ल करके भी इनका एक वर्क है, वर्क है वन इंडियन गर्ल। किसकी बात हो रही थी? चेतन भगत की बात हो रही है। आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हो आप कुछ ना कुछ कमेंट छोड़ना ना भूलें, क्योंकि मैं आपसे इतने क्वेश्चन पूछता हूँ, उससे क्या होगा, चीज़ें आपकी रिवाइज होंगी। और वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हो, चाहे आप किसी भी चैनल में जाएँ। बस यही एक चीज़ होती है, आपको खाली हल्का सा प्रेस करना होता है, वो आपकी तरफ से हमको मिल सकता है, बाकी तो ऐसा कुछ है नहीं। आप भी यूट्यूब में खुद वीडियो बना के देख सकते हैं कि इसमें कितना फ़ायदा और कितना नुकसान है। बात करता हूँ अगर मैं किसकी, कमला दास की, तो कमला दास भी एक Indian writer हैं जो कि बहुत ही फेमस हैं और उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी में भी इनकी काफ़ी वर्क लगते हैं। कमला दास की अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने क्या लिखी थी, माई ग्रैंड मदर हाउस लिखी थी, जो उनकी बहुत फेमस है। इसके साथ साथ a hot noon in Malabar करके भी इनकी एक पोएम है, a hot noon in Malabar करके भी इनकी एक पोएम है। और एक इनकी I think bazaar of India करके भी है, इनकी एक पोएम है शायद। और एक समर इन कैलकाटा करके भी कमला दास की पोएम है। और इसके साथ साथ इन्होंने कैट पे मैंने आपसे एलिजी पूछी है तो इन्होंने कैट पे एक पोएम लिखी है जिसका नाम क्या है, the sunshine cat. ये कमला दास की एक पोएम है, the sunshine cat. अब आप मुझे बताइए कि अरुंधति रॉय, अरुंधति रॉय के बारे में अगर मैं बात करूँ, ये भी अभी मॉडर्न राइटर हैं और इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है और उसके साथ साथ इनको बुकर प्राइज़ भी मिला है। किसकी बात हो रही है? अरुंधति रॉय की बात हो रही है। साहित्य अकेडमी और इनको बुकर प्राइज़ भी मिला है। और इनको बुकर प्राइज़ मिला था वो इनके कौन से वर्क के लिए मिला था? वो मिला था the God of small things के लिए। तो the God of small things भी किसने लिखा? अरुंधति रॉय ने लिखा। साहित्य अकेडमी इनको मिला था 2006 में। और इसके साथ साथ एक और जो इनका वर्क था जिसका नाम था the algebra of infinite justice, the algebra और ऑफ इनफाइनाइट जस्टिस, उसके लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। तो आज के लिए लर्नर्स इतना ही। आप उसको लाइक और कमेंट करना ना भूलेगा प्लीज़। कुछ भी आप कमेंट में बताइए, लेकिन आप ज़रूर बताइए आपका सजेशन क्या है। और ये आपने सब्सक्राइब ज़रूर दबाना है और ये बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you.